अध्याय दस है हैलोऐल्केन तथा हैलोऐरिन, यानी वे हाइड्रोकार्बन जिनमें हैलोजन परमाणु विद्यमान हो उनको अपन हैलोऐल्केन तथा हैलोऐरिन बोलते हैं। और एरोमेटिक वाले जो हैलोजन के व्युत्पन्न होंगे उनको अपन हैलोऐरिन बोलेंगे, और हाइड्रोकार्बन जो खुली श्रृंखला वाले हैलोजन के व्युत्पन्न होंगे उनको अपन हैलोऐल्केन बोलेंगे। तो अध्याय के शुरुआत में सबसे ज़रूरी चीज़ क्या ध्यान रखनी है, हैलोजन व्युत्पन्नों में जो सी एक्स बंध है, यानी हैलोजन और कार्बन के मध्य जो बंध है, इसमें कार्बन के संकरण के आधार पर हैलोजन व्युत्पन्नों को दो वर्गों में विभक्त किया गया है, S P three C X बंध वाले यौगिक तथा S P two C X बंध वाले यौगिक। तो सबसे पहले अपन S P three C X बंध वाले यौगिक को देख लेते हैं। तो इनमें जो सबसे प्रथम जो प्रकार है वो है प्राथमिक, द्वितीयक तथा तृतीयक एल्किल हैलाइड। अब प्राथमिक, द्वितीयक तथा तृतीयक एल्किल हैलाइड क्या होते हैं कि हैलोजन से जुड़ा जो कार्बन जो कि एस पी थ्री संकरित है वो आगे कितने कार्बन से जुड़ा है। अगर वो आगे सिर्फ एक कार्बन से यानी एक एल्किल समूह से जुड़ा है तो उसको अपन बोलेंगे प्राथमिक एल्किल हैलाइड। ये हैलोजन से जुड़ा कार्बन जो कि एस पी थ्री है वो आगे कितने कार्बन से जुड़ा है, अब यहाँ जो है ये ये वाला कार्बन दो एल्किल समूह से या फिर दो कार्बन से जुड़ा है, इसलिए इसको बोलेंगे अपन द्वितीयक एल्किल हैलाइड। और ये जो कार्बन है वो यहाँ पर तीन कार्बन से जुड़ा है, इसलिए इसको बोलेंगे अपन तृतीयक एल्किल हैलाइड। फिर उसके बाद S P three C X बंध में ही इंपॉर्टेंट यौगिक का प्रकार है एलिलिक हैलाइड तथा बेंजिलिक हैलाइड। अब देखिए एग्जाम में एलिलिक हैलाइड तथा बेंजिलिक हैलाइड में सी एक्स बंध का कार्बन का संकरण पूछा गया है कि एलिलिक हैलाइड में सी एक्स बंध से जुड़े कार्बन का संकरण क्या है, संकरण बताइए। तो सबसे पहले तो एलिलिक हैलाइड तथा बेंजिलिक हैलाइड को समझते हैं कि सबसे पहले समझते हैं कि एलिलिक हैलाइड में जो ये हैलोजन, अपन क्लोरीन का उदाहरण लेकर समझेंगे, हैलोजन से जुड़ा जो कार्बन जो कि एस पी थ्री संकरित है, अगर वो आगे खुली श्रृंखला वाले द्विबंधित कार्बन से जुड़ा हो, देखो ये खुली श्रृंखला है और ये द्विबंधित कार्बन है, उससे जुड़ा हो तो बनने वाला हैलाइड होगा एलिलिक हैलाइड। और बेंजिलिक के अंदर या फिर बेंजिलिक में हैलोजन से जुड़ा ये जो एस पी थ्री वाला संकरित एस पी थ्री संकरित जो कार्बन है, अगर डायरेक्ट किससे जुड़ा हो, बेंजीन वाले से जुड़ा हो, तब उसको बोलेंगे अपन बेंजिलिक हैलाइड। फिर अगला प्रकार समझते हैं S P two C X आमद वाले यौगिक, यानी हैलोजन से जुड़ा कार्बन का संकरण क्या होगा, एस पी टू होगा। तो इसमें एक तो प्रकार है वाइनिलिक और दूसरा है एरिल हैलाइड। अब वाइनिलिक में क्या होगा कि हैलोजन परमाणु डायरेक्ट खुली श्रृंखला वाले द्विबंधित कार्बन से जुड़ा होगा, ये हैलोजन परमाणु और डायरेक्ट जो है वो एस पी टू संकरित कार्बन से जुड़ा है। जबकि एलिलिक में क्या है कि एस पी थ्री जो कार्बन था वो डायरेक्ट आगे जो है द्विबंधित कार्बन से जुड़ा था, यहाँ पर हैलोजन परमाणु डायरेक्ट द्विबंधित sp2 carbon से जुड़ा है। और यहाँ पर देखिए ये भी जो हेलोजन परमाणु है डायरेक्ट जो है ये वाला जो कार्बन है ये भी क्या है sp2 वाला कार्बन है। अब एरिल हैलाइड में हेलोजन परमाणु डायरेक्ट बेंजीन रिंग से जुड़ा होगा और वाइनिलिक में हेलोजन परमाणु खुली श्रृंखला वाले द्विबंधित कार्बन से जुड़ा होगा। दोनों का, दोनों कार्बन का संकरण होगा sp2। फिर इसमें एक महत्वपूर्ण प्रकार है जैम डाई हैलाइड तथा विष डाई हैलाइड। अब डाई हैलाइड का मतलब है कि हेलोजन यौगिक में हेलोजन की संख्या कितनी होगी, दो होगी। अब जैम डाई हैलाइड में दोनों के दोनों हेलोजन परमाणु जब एक ही कार्बन से जुड़े हो तो उनको अपन बोलेंगे जैम डाई हैलाइड। और विष डाई हैलाइड में क्या होगा कि जो हेलोजन परमाणु है जैसे ये क्लोरीन और ये क्लोरीन दो पास पास के कार्बन परमाणु पर लगे होंगे, इनको अपन बोलेंगे विष डाई हैलाइड। इसको अपन बोलेंगे एथिलीडीन डाइक्लोराइड और इसको बोलेंगे एथिलीन डाइक्लोराइड। फिर इसके बाद अपन को पढ़नी है सी एक्स बंध की प्रकृति। सी एक्स बंध की प्रकृति में इनकी बंध लंबाइयाँ, बंध लंबाई किनके बीच, अगर carbon, carbon fluorine, carbon chlorine, carbon bromine इत्यादि, इनकी बंध लंबाइयाँ किस प्रकार से है और इनका द्विध्रुव आघूर्ण वो किस प्रकार से जो है बदलता है। फिर आयुपैक नामकरण कार्बनिक विज्ञान के प्रत्येक अध्याय के प्रत्येक यौगिकों का जरूरी है, तो आयुपैक नाम या फिर आईयूपीएसी नामकरण आपको आना चाहिए हर चैप्टर में। फिर अपन विरचन की या फिर निर्माण की अगर अभिक्रिया देखते हैं महत्वपूर्ण, तो उसमें फिंकेलस्टाइन अभिक्रिया, स्वार्ट्स अभिक्रिया और सैंडमेयर अभिक्रिया, ये अति महत्वपूर्ण अभिक्रिया है, जिसमें से फिंकेलस्टाइन, स्वार्ट्स और मार्कोवनिकोव अभिक्रिया, ये तीन अभिक्रिया जो है वो एल्किल हैलाइड के निर्माण के लिए है, और बाकी की ये जो सैंडमेयर अभिक्रिया है वो एरिल हैलाइड के निर्माण के लिए है, ये वाली। अब फिंकेलस्टाइन अभिक्रिया और स्वार्ट्स अभिक्रिया ये आपसे नाम द्वारा आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है। फिंकेलस्टाइन अभिक्रिया लिखिए, स्वार्ट्स अभिक्रिया की रासायनिक, रासायनिक अभिक्रिया लिखिए। अब इन अभिक्रियाओं में ये जो अभिक्रिया है मार्कोनिकोव अभिक्रिया, एक मार्कोनिकोव और एक होती है प्रति मार्कोनिकोव अभिक्रिया। ये आपसे नाम रिएक्शन ना देके, नाम से ना पूछ के आपको अभिक्रिया देके पूछ ली जाती है। इसका उदाहरण 10.4 है आपके अध्याय में, 10.4 उदाहरण, जो कि इस प्रकार से इसकी आप प्रैक्टिस बिल्कुल कर लें। फिर उसके बाद अगर मैं सैंडमेयर अभिक्रिया के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य बताऊं तो सैंडमेयर अभिक्रिया अपने अपन को अध्याय 13 जो कि एमीन है वहां पे भी मिलेगी। सैंडमेयर अभिक्रिया से अपन एरोमेटिक यानी एरिल हैलाइड बना सकते हैं। अध्याय 13 में भी ये महत्वपूर्ण अभिक्रिया है और अध्याय 10 में भी ये महत्वपूर्ण अभिक्रिया है। फिर रासायनिक अभिक्रिया में बात करें तो अति महत्वपूर्ण जो अभिक्रिया है वो है नाभिक स्नेही या फिर नाभिक रागी प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं। ये भी दो प्रकार की होती है, एक होती है एस एन वन और एक होती है एस एन टू।
अब इसमें भी जो है प्रश्न जो है वो दो प्रकार से पूछा जा सकता है। एक तो डायरेक्ट आपको जो है एस एन, इनकी दोनों अभिक्रियाओं की जो है एस एन वन और एस एन टू की डायरेक्ट आपको क्रिया विधि पूछ ले कि द्विअणुक नाभिग्राही प्रतिस्थापन अभिक्रियाओं की क्रियाविधि लिखिए, जो कि इस प्रकार से है। और दूसरा प्रश्न आपको पूछा जा सकता है एल्किल हैलाइड, यानी अलग अलग प्रकार के एल्किल हैलाइड, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक, फ्लोरीन वाले, क्लोरीन वाले, ब्रोमीन वाले, अलग अलग प्रकार के जो एल्किल हैलाइड है उनकी अभिक्रियाशीलता पूछी जा सकती है। जैसे कि एस एन टू अभिक्रिया के लिए निम्न में से कौन कौन से एल्किल हैलाइड जो है अधिक क्रियाशील होंगे, यानी आपको one degree, two degree, three degree यानी प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक आपको एल्किल हैलाइड दे दिया जाएगा और पूछ लिया जाएगा कि सबसे ज़्यादा क्रियाशील कौन होंगे एस एन टू अभिक्रिया के लिए, सबसे ज़्यादा जो अभिक्रियाशील अभिक्रियाशीलता कौन दर्शाएगा एस एन वन अभिक्रिया के लिए। तो एस एन टू अभिक्रिया के लिए अगर मैं इन शॉर्ट में अगर आपको बताऊं तो एस एन टू अभिक्रिया के लिए जो प्राथमिक एल्किल हैलाइड है वो सबसे अधिक क्रिया अधिकतम क्रियाशील होता है और तृतीयक एल्किल हैलाइड जो है वो न्यूनतम क्रियाशील होता है। अब इसका कारण जो है तृतीयक एल्किल हैलाइड वो सबसे न्यूनतम क्रियाशील होता है, इसका कारण जो है वो त्रिविम बाधा है, जो कि आप इस डायग्राम से जो है देख सकते हैं, इसका कारण आपको पता होना चाहिए। फिर नेक्स्ट है एकाणुक नाभिग्राही प्रतिस्थापन अभिक्रिया, प्रतिस्थापन अभिक्रिया एस एन वन, इसमें भी इसकी क्रियाविधि जो कि इस प्रकार से है और एल्किल हैलाइड की अभिक्रियाशीलता का क्रम। अब एस एन वन में जो अभिक्रियाशीलता का क्रम है वो जस्ट एस एन टू का उल्टा होता है, यानी यहाँ पर जो तीन डिग्री एल्किल हैलाइड होंगे, तृतीयक एल्किल हैलाइड होंगे वो अधिकतम क्रियाशील होंगे और वन डिग्री या फिर प्राथमिक एल्किल हैलाइड सबसे न्यूनतम क्रियाशील होंगे। फिर नेक्स्ट यहाँ पर एक क्वेश्चन बन सकता है कि जो एलिलिक तथा बेंजिलिक हैलाइड होते हैं वो एस एन वन अभिक्रिया के प्रति अधिक क्रियाशील होते हैं, क्यों? इसका कारण आपको देना है। इसका आंसर ये है कि इनमें जो है कार्बोकैटायन जो होता है, कार्बोकैटायन का निर्माण होता है वो अनुनाद द्वारा स्थायी हो जाता है, इसलिए दोनों जो है वो ज़्यादा अभिक्रियाशील है। फिर यहाँ पर उदय उभयधर्मी नाभिग्राही, इसकी परिभाषा और इसका कुछ उदाहरण है, इसका ज्ञान आपको अवश्य होना चाहिए। और एस एन वन और एस एन टू का कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए उदाहरण आपके अध्याय में उदाहरण 10.6, 10.7 और 10.7 आप अवश्य सॉल्व करें। फिर नाभिग्राही प्रतिस्थापन अभिक्रिया में कुछ त्रिविम पहलू दे रखे हैं। अब त्रिविम पहलू में कुछ परिभाषा है, जैसे असममित कार्बन या फिर किरेलता, इसको कायरलता भी बोलते हैं, क्या होती है, प्रतिबिंब रूप समावयवी क्या होते हैं और इंपॉर्टेंट रेशमीकरण क्या होता है, ये आपको पता होना चाहिए। फिर नेक्स्ट अभिक्रिया की तरफ हम बढ़े तो बीटा विलोपन अभिक्रिया, ये बीटा है, बीटा विलोपन अभिक्रिया जिसमें सतजेफ नियम लगता है वो आपको आनी चाहिए। इसमें जो है एल्किल हैलाइड से एल्कीन का निर्माण होता है। कौन सी एल्कीन का निर्माण होगा, वो सतजेफ नियम द्वारा होगा। इसकी रासायनिक अभिक्रिया देके भी जो है आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। फिर नेक्स्ट है ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से क्रिया। अब देखिए जो एल्किल हैलाइड है वो मैग्नीशियम से क्रिया करके ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक बनाते हैं, जिनको अपन आर एम जी एक्स बोलते हैं। और ये आर एम जी एक्स ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक बहुत सारे यौगिक अल्कोहल, एल्डिहाइड, कीटोन, कार्बोक्सिलिक अम्ल इत्यादि इत्यादि का निर्माण करते हैं।
फिर इंपॉर्टेंट अभिक्रिया है वुड्स अभिक्रिया। इनफैक्ट ये वेरी इंपॉर्टेंट अभिक्रिया है। इसमें दो एल्किल हैलाइड यानी R X R X R X मिलकर सोडियम और ईथर की उपस्थिति में एल्केन का निर्माण करेंगे, यानी ये जो आर है दो, ये आपस में जुड़ जाएंगे। ये आपको इसका ज्ञान होना अवश्य है। फिर अगर अपन नेक्स्ट अभिक्रिया की तरफ बढ़े तो अभिक्रिया है हैलोएरिन की अभिक्रिया। यहाँ पर एक प्रश्न है कि एरिल हैलाइड नाभिक की प्रतिस्थापन अभिक्रियाओं के प्रति कम क्रियाशील होते हैं, तो इनके कारण कुछ निम्न प्रकार से हैं। एक तो अनुनाद है, दूसरा हैलोजन और कार्बन के मध्य द्विबंध का गुण आ जाता है, जो बेंजीन रिंग का कार्बन होता है एस पी टू, और कुछ और कारण है जो इस प्रकार से हैं। इन कारण जो है ये सबसे कम अभिक्रियाशीलता दर्शाते हैं। फिर इंपॉर्टेंट रिएक्शन है फ्रीडेल क्राफ्ट अभिक्रिया। फ्रीडेल क्राफ्ट अभिक्रिया में एक लुईस अम्ल होता है A L C L three, जिस पर इलेक्ट्रॉन की न्यूनता होती है, निर्जल A L C L three aluminium trichloride, अपन आयरन ट्राइक्लोराइड भी ले सकते हैं, इसकी उपस्थिति में अभिक्रिया होती है। इससे भी जो है एल्केन का निर्माण होता है। ये कुछ अभिक्रिया इस प्रकार से है। फिर है वुड्स फिटिग अभिक्रिया और नेक्स्ट है फिटिग अभिक्रिया। वुड्स फिटिग और फिटिग अभिक्रिया फिट वुड्स अभिक्रिया के जैसे ही है। वुड्स अभिक्रिया में केवल एल्केन का निर्माण होता है दोनों एल्किल हैलाइड से। वुड्स फिटिग में एक एल्किल हैलाइड, एक हैलोजन व्युत्पन्न तो एल्किल हैलाइड होगा और दूसरा हैलोजन व्युत्पन्न एरिल हैलाइड होगा, एरोमेटिक वलय वाला होगा। और फिटिग अभिक्रिया में दोनों के दोनों जो हैलोजन व्युत्पन्न होंगे वो दोनों के दोनों एरोमेटिक होंगे और उनसे जो है एरोमेटिक यौगिक बनेंगे, जो कि कुछ इस प्रकार से है। फिर चैप्टर के अंत में है पॉलीहेलोजन यौगिक। अब इस पॉलीहेलोजन यौगिकों में स्पेशली आपको क्लोरोफॉर्म और फ्रेऑन क्या होते हैं, इनका नाम और इनका सूत्र आना चाहिए। फिर क्लोरोफॉर्म से फॉस्जीन का निर्माण अभिक्रिया है, इसका ज्ञान आपको होना चाहिए या अभिक्रिया आपको याद होनी चाहिए, पूछ ली जा सकती है। और इंपॉर्टेंट लास्ट में एक यौगिक होता है डीडीटी, जिसका नाम और जिसकी संरचना कुछ इस प्रकार से है, ये आपको आनी चाहिए।